हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, नौ दिसंबर दो हज़ार अठारह की डेली प्रीलिम्स एमसीक्यू सीरीज में आपका स्वागत है। चलते हैं आज की क्वेश्चन की तरफ। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है बेसिकली ओशियन क्लीनअप प्रोजेक्ट के बारे में। आपको ओशियन क्लीनअप प्रोजेक्ट के बारे में तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, कौन सा सॉरी दो स्टेटमेंट है, कौन सा सही कौन सा गलत है वो आपको बताना है। पहला स्टेटमेंट ये है कि ओशियन क्लीनअप है वो एक नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है या नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब गैर लाभकारी संगठन है जो कि न्यूयॉर्क बेस्ड है और जो प्लास्टिक के विश्व के महासागरों से छुटकारा पाने के लिए उन्नत टेक्नोलॉजी का विकास है, डेवलपमेंट है वो कर रहा है। सेकंड स्टेटमेंट ये है कि the great Pacific कचरा पैच है उसकी सफाई के लिए निर्देशित है जो कि हवाई और कैलिफोर्निया के बीच में स्थित है। तो देखो हम यहाँ पे बात करें ओशन क्लीनअप प्रोजेक्ट की। ओशन क्लीनअप प्रोजेक्ट है वो बेसिकली एक नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन ये नीदरलैंड बेस्ड है ना कि न्यूयॉर्क बेस्ड। तो इसमें इस पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है वो हो जाता है। और सेकंड स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है कि जो ग्रेट पैसिफिक जो कचरा पैच है वो बेसिकली हवाई और कैलिफोर्निया के बीच में है और उसके लिए बेसिकली सफाई के लिए गाइडलाइंस है, उसको फोकस है वो कर रहा है। देखो हम बात करें कि जो ये ग्रेट पैसिफिक कचरा पैच है कहाँ पे और क्या ये चीज़ है, तो थोड़ा हम एक बार इसको मैप के थ्रू देखेंगे। तो एक बार हमारा रफली से मैप बनाते हैं। ये देखो हमारा यहाँ पे इंडिया है, ये हमारा साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हो गई, यहाँ पे ये जापान हो गया हो गया और इस साइड हम बात करें तो ये हो गया हमारा यू एस ए और इस साइड हो गया साउथ अमेरिका। अब देखो जो इस ये जो पैसिफिक एरिया है इस वाले एरिया की बात यहाँ पे की जा रही है, क्योंकि आपको पता है कि यू एस ए का जो ये कोस्ट है, वेस्टर्न कोस्ट है, इस वाले एरिया में कैलिफोर्निया है और यहाँ पे जो एरिया है जो मैं आपको बता रहा हूँ हवाई आइलैंड है, इसमें इसको बेसिकली इसको basically sorry the great Pacific कचरा पैच के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे कचरा है डंप किया जाता है काफ़ी भारी मात्रा में। तो इस वाले एरिया में क्या है कि समुद्र में काफ़ी कचरा वो इकट्ठा हुआ हुआ है, तो इसलिए ध्यान रखना है कि the great Pacific कचरा पैच है वो है कहाँ पे। यूपीएससी पूछ सकते हैं कि अटलांटिक ओशियन में है, नॉर्थ पैसिफिक ओशियन में है, कहाँ पे वगैरह, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आया है स्टेटमेंट को लेके। वो क्वेश्चन है वो है ग्लोबल पैक्ट फॉर इन्वायरमेंट, यानी कि पर्यावरण के लिए वैश्विक समझौते के बारे में स्टेटमेंट दिए गए हैं, कौन सा सही है कौन सा गलत है ये बताना है। पहला स्टेटमेंट ये है कि यह पहला अंतर्राष्ट्रीय दस्तावेज है जो सभी पर्यावरण कानूनों को एक ही दस्तावेज में एकत्रित और सामंजस्यपूर्ण बनाता है। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि यह कानूनी रूप से बाध्यकारी नहीं है। तीसरा स्टेटमेंट है यह है कि यह रियो घोषणा स्टॉकहोम कन्वेंशन के सतत विकास के लिए दो हज़ार तीस के एजेंडा को निरंतरता है, उसको फोकस है वो करता है। तो देखो हम बात करें ग्लोबल पैक्ट फॉर इन्वायरमेंट की, तो बेसिकली थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि रियो डिक्लेरेशन और स्टॉकहोम जो कॉन्फ्रेंस थी, स्टॉकहोम डिक्लेरेशन थी, उसके बाद में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के टारगेट रखे गए थे जो कि दो हज़ार तीस तक अचीव करने हैं, उनको लेके बेसिकली है। तो थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। बात करें पहले स्टेटमेंट की तो यह भी सही है कि यह इन, पहला इंटरनेशनल ऐसा दस्तावेज या आप बोल सकते हो कि ऐसा डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि इन्वायरमेंट के लिए कानून और उनको एकत्रित, या एक आप बोल सकते हो कि ऑल ओवर वर्ल्ड में सिंगल डॉक्यूमेंट्स ऐसा है जो कि इन्वायरमेंटल इश्यूज को फोकस है वो करता है।
अहम बात क्या है कि यह लीगली बाइंडिंग है, तो ऑब्वियसली सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है वो हो जाता है, तो फर्स्ट और थर्ड इसके आंसर है वो सही हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसमें स्टेटमेंट दिया गया है, हमें यहाँ पे पूछा कि कौन सा कथन सही नहीं है। ये चीज़ ध्यान रखनी है कि पूछा क्या है यूपीएससी ने। एक्चुअली होता क्या है, काफ़ी बार हम यहीं पे गलती कर देते हैं कि हमसे पूछा क्या गया होता है और हम बता कुछ और रहे होते हैं। तो उसने पूछा कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, मतलब हमें गलत स्टेटमेंट को यहाँ पे बताना है। तो देखो हम बात करें कोरल रीफ के बारे में, तो कोरल रीफ है वो बेसिकली आपको पता है कि ताज़ा पानी में नहीं पाई जाती, वो बेसिकली थोड़ा सोल्टी पानी होता है उसमें पाई जाती हैं। तो मतलब पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है वो हो जाता है, तो यही फैक्ट ध्यान में रखना है। बाकी बिल्कुल सही है कि कोरल रीफ है उसके लिए बेसिकली जो पानी का टेम्परेचर है वो पच्चीस से सॉरी तेईस से पच्चीस डिग्री के बीच में होना चाहिए। इसके साथ ही थोड़ा जो छिछला पानी है वो होना चाहिए, मतलब ऐसा एरिया हो कि जहाँ पे सनलाइट पहुँच रही हो, लगभग पचास मीटर का एरिया पानी के गहराई में, उस तक कोरल रीफ अच्छे से पनपती हैं। इसके साथ ही इनको धूप की भी आवश्यकता होती है, क्योंकि अगर ज़्यादा गहराई में होंगी तो फिर खाना बनाने में आप बोल सकते हो कि काफ़ी इनको दिक्कत आती है फोटोसिंथेसिस में। तो इसलिए सेकंड थर्ड फोर्थ स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, पहला स्टेटमेंट गलत है, ये फैक्ट ध्यान में रखना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आया है रिसेंटली सांगडोंग से, वो न्यूज़ में था, किससे रिलेटेड है, हमने इसके बारे में डिस्कस भी किया था एक दिन। तो देखो बेसिकली जो सांगडोंग है, आप ऑप्शन आपके सामने है, आप आराम से एक बार वीडियो को पॉज करके और फिर इनके आंसर है वो नोट डाउन कर सकते हो। देखो आप डिस्कशन के अंदर आपको अगर वीडियो जो क्वेश्चंस के आंसर करना हो तो आप जो ही अगर आपके सामने पहले क्वेश्चन आता है तो आप वीडियो को पॉज कर लीजिए, इसके बाद अपना आप अपना जो आंसर है उसको नोट कर ले और फिर यहाँ पे आप मैच है वो क्वेश्चन को कर सकते हो। तो बेसिकली सोंगडोंग है वो एक पारंपरिक जो भेड़िए होते हैं उनसे बचाने के लिए एक तरीके का जाल होता है, उसका यूज है वो किया जाता है लेह में। तो इसके बारे में हमने डिस्कस किया था कि जो लेह लद्दाख वाला एरिया है वहाँ पे पश्चिमी नाम की एक बकरी की प्रजाति होती है और उसको भेड़िए बेसिकली खा जाते हैं, और उसके प्रोटेक्शन के लिए बेसिकली वहाँ की जो चांगपा कम्युनिटी है, तो यूपीएससी चांगपा कम्युनिटी भी पूछ सकती है कि ये कहाँ की है, आसाम की है, अंडमान निकोबार की है, इस तरीके से। तो हमें ध्यान में रखना है कि चांगपा है वो बेसिकली लेह लद्दाख वाले रीजन में पाई जाती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है कि रिसेंटली हाल ही में भारतीय सींग वाले मेंढकों की चार प्रजातियां खोजी गई हैं, कहाँ पे खोजी गई हैं? तो देखो इसके बारे में हमने डिस्कस किया था कि पूर्वोत्तर जो हिमालय है, नॉर्थ ईस्ट हिमालय, वहाँ पे बेसिकली चार स्पीसीज खोजी गई हैं। तो ये फैक्ट हमें डायरेक्टली ध्यान है वो रखना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है पैसा पोर्टल को लेके कि गवर्नमेंट ने रिसेंटली पैसा पोर्टल लॉन्च किया था किस लिए। तो ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, हमने इसको अभी रिसेंटली एक वीक के अंदर डिस्कस है वो क्या था, तो इसके बारे में आपको बताना है। पहला ऑप्शन है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में विमुद्रीकरण की जांच करने के लिए, दूसरा ये है कि जो ग्रामीण आबादी है उसको पैसे विस्तृत करने के लिए, और तीसरा ऑप्शन ये है कि राष्ट्रीय शहरी ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत ऋण की डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, चौथा यह है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मूल्य के सॉरी रुपए के मूल्य की सराहना करने के लिए। तो ये आपको बताना है कि इसमें कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया है वो है सिंधु डॉल्फिन के बारे में। जो इंडस डॉल्फिन है इंडस रिवर की, उसके बारे में आपको यहाँ पे पूछा गया है। पहला स्टेटमेंट ये है कि सिंधु नदी जो डॉल्फिन है वो वर्तमान में केवल भारत और पाकिस्तान के सिंधु नदी के क्षेत्र में पाए जाने वाले ताज़ा पानी की एक डॉल्फिन की ऊपर जाती है। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि यह झींगे, कैटफिश और कार्प सहित का शिकार करने के लिए नेविगेट और इकोलोकेशन पर यूज है वो करती है। तीसरा स्टेटमेंट यह है कि सिंधु नदी डॉल्फिन I U C N की रेड लिस्ट में बेसिकली लुप्त प्राय लिस्ट में है, यानी कि यहाँ पे थ्रेटन स्पीसीज की भैया थ्रेटन लिस्ट में इसको इंक्लूड है वो किया गया है। तो देखो इसके बारे में आपको बताना कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। और बेसिकली हम सिंधु जो इंडस रिवर की डॉल्फिन है इसके बारे में कल जो हमारा लेक्चर आएगा प्रीलिम्स का उसमें हम डिस्कस करेंगे, तो आप इसका आंसर नोट डाउन है वो कर सकते हो कि क्या इसका स्टेटमेंट है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें से हमें बेसिकली करेक्ट स्टेटमेंट को चूज है वो यहाँ पे करना है। और यहाँ पे पूछा गया है Inter governmental science policy platform on biodiversity and ecosystem services के बारे में। तो हमें बताना है कि जैव विविधता और पारिस्थितिकी तंत्र पर अंतर सरकारी विज्ञान नीति प्लेटफॉर्म के बारे में स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला यह है कि है जैव विविधता और पारिस्थितिक तंत्र सेवाओं के विज्ञान नीति इंटरफेस को मजबूत करने के लिए स्थापित किया गया एक स्वतंत्र इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। ये ध्यान रखना कि इंडिपेंडेंट इंटर गवर्नमेंटल बॉडी की बात यहाँ पे की जा रही है। नेक्स्ट यह है कि I P B E S है उसको बेसिकली संयुक्त राष्ट्र संघ, U N E P, UNESCO, F A O और U N D P चार के तहत डिस्कस है या चार इन चार के तहत बेसिकली इसको इकाइयों के तहत इंक्लूड है वो किया गया है। थर्ड स्टेटमेंट यह है कि यह यू एन ई पी द्वारा प्रकाशित है वो की जाती है। चौथा स्टेटमेंट यह है कि इसका मुख्यालय बॉन जर्मनी में बेस्ड है, जर्मनी बेस्ड बेसिकली ये सर्विस या इकोसिस्टम प्लेटफॉर्म है वो है। तो देखो बेसिकली आपको बता दूं कि इफेक्ट आप ध्यान रखना कि चारों के चारों ऑप्शन ही यहाँ पे सही हैं, तो थोड़ा इफेक्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, अभी न्यूज़ में भी था तो उसको लेके बेसिकली क्वेश्चन है वो यहाँ पे तैयार किया गया है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें हमें करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करने हैं डुगोंग के बारे में। पहला यह है कि डोंग डुगोंग है वो बेसिकली एक मध्य आकार का समुद्री स्तनपायी है या मेम मेमल है। दूसरा स्टेटमेंट यह है कि डुगोंग एकमात्र समुद्री शाकाहारी स्तनधारी है। तीसरा यह है कि इन्हें आमतौर पर समुद्री गाय के नाम से जाना जाता है। और चौथा यह है कि वे आई you C N की रेड लिस्ट में बेसिकली इंडेंजर्ड लिस्ट में शामिल है वो किए गए हैं। तो आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है वो आपको बताना है। तो आप सोच लीजिए और डुगोंग के बारे में आप इस सर्च करके आपको बताना है, क्योंकि देखो इसके बारे में हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, सारे के सारे फैक्ट है वो हमें पता होना चाहिए कि कौन सी लिस्ट में बेसिकली डुगोंग को शामिल है वो क्या गया। चलो आप ये बताइए कि डुगोंग है वो कौन सी लिस्ट में आती है, वुनरेबल लिस्ट में आती है या फिर इंडेंजर्ड लिस्ट में आती है। मैं आपको बता दूं कि पहला, दूसरा, तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। आपको सिर्फ बताना है चौथे स्टेटमेंट के बारे में कि आई U C N की कौन सी लिस्ट में आती है, क्योंकि ऐसे फैक्ट यू पी एस सी पूछ लेती है। देखो वैसे तो काफ़ी सारी स्पीचीज़ हैं, ऐसा नहीं है कि हमें सबको रटने बैठना है, जो जो न्यूज़ में रहती है ना उन्हीं को हमें ध्यान रखना है। और ऐसा नहीं है कि न्यूज़ में सारी स्पीसीज रहती हैं। न्यूज़ में हम ऑलमोस्ट बात करें तो देखो ज़्यादा से ज़्यादा दस या पंद्रह स्पीसीज ऐसी हैं जो कि हमें याद रखनी होती हैं। आप एवरेज मान सकते हो कि हर महीने में एक या दो स्पीसीज आती हैं जो हमें याद रखनी होती हैं, तो आप आराम से उनको याद कर सकते हो कि कौन सी है। और बेसिकली वो ध्यान रखनी है जो अभी चेंज हो रही है, जैसे कोई है कि वुनरेबल से इंडेंजर्ड में शामिल हो रही है, फिर इंडेंजर्ड से वुनरेबल लिस्ट में शामिल हो रही है, तो इस तरीके से उनका हमें पता होना चाहिए क्योंकि वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो इस तरह के गिनी चुनी जो दस पंद्रह स्पीसीज हैं उनके बारे में आपको फैक्ट है वो पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आया है national board for wild life के बारे में। पहला यह है कि इसके जो चेयरपर्सन होते हैं वो होते हैं इन्वायरमेंट मिनिस्टर। दूसरा स्टेटमेंट यह है राष्ट्रीय उद्यानों और वन्य जीव अभ्यारण्यों में सीमाओं का कोई भी विकल्प national board for wild life के बिना मंजूरी के नहीं किया जा सकता। दूसरा स्टेटमेंट यह है, सो तीसरा स्टेटमेंट यह है कि यह वन्य जीव से संबंधित मामलों की समीक्षा करने एवं राष्ट्रीय उद्यानों और राष्ट्रीय अभ्यारण्यों के आसपास तथा आसपास परियोजनाओं को मंजूरी देने के लिए शीर्ष निकाय के तौर पर कार्यरत है वो करती है। तो देखो मैं आपको यहाँ पे बताऊँ बेसिकली इफेक्ट के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करें तो इसमें पहला स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। इसने सही गलत स्टेटमेंट की बात की है तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है वो हो जाता है, क्योंकि जो national board for wild life है इसके बेसिकली चेयरपर्सन होते हैं वो होते हैं हमारे प्रधानमंत्री। तो जिन जिन बॉडीज़ के चेयरपर्सन प्रधानमंत्री होती हैं वो तो हमें अंगुलियों पे याद है वो रखनी है। तो ये फैक्ट ध्यान रखना है कि भाई पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है वो हो जाता है। बाकी तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो ये हमें फैक्ट पता होना चाहिए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है वो गलत है। ये थी बेसिकली आज की हमारी डिस्कशन। तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें ताकि मुझे और एक्सप्लेनेशन मिले और मैं और अच्छे वीडियो है वो आगे लेके आऊँ। तो फिलहाल की डिस्कशन में इतनी है। तो thank you thank you very much for discussion.